नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जिवित पुत्रिका ब्रत जिसको हम जितिया या जीवतिया भी कहते हैं आस्विन माह की कृष्ण पक्ष की औस्टमी तिथी को जितिया ब्रत मनाया जाता है जिवित पुत्रिका ब्रत में माताएं अपने संतान की सुरक्षा और अच्छे स्वास्थ के लिए पूरे दिन रात यानी 24 घंटे तक निर्जला उपवास करती हैं कभी-कभी ये 36 घंटों का भी हो जाता है सबसे कठिन ब्रतों में से एक है और आशुन मास की कृष्ण पक्ष सब्तमी तिथी से नौमी तिथी तक जिवित पुत्रिका ब्रत किया जाता है इस बार 2023 में जितिया ब्रत जिसे हम जिवित पुत्रिका ब्रत कहते हैं 6 अक्टूबर को रखा जाएगा पौरानी कथा के अनुसार अस्व थामा महाभारत के युद में नामक हाथी मारा गया लेकिन चारों तरफ ये खबर फैल गई कि द्रोनाचारे का पुत्र अस्व थामा मारा गया यह सुनकर असोथामा के पिता द्रोनाचारे ने पुत्र सोक में अस्त्र डाल दिये। तब द्रौबदी के भाई दृष्ट दुम ने उनका बद कर दिया। पिता की मिर्तियों के कारण असोथामा के मन में बदले की अगनी जल रही थी। अपने पिता की मिर्तियों का बदला तब भगवान स्रीकृष्ण ने अस्वत्हामा से उनकी मनी चीन ली जिसके बाद अस्वत्हामा पांडवों से क्रोधित हो गया और उत्तरा के गर्व में पल रहे बच्चे के जान से मारने के लिए उसने ब्रहभास्त का प्रयोग किया भगवान स्रीकृष्ण ने इस बात को जानते थे कि ब्रंभास को रोक पाना असंभव है लेकिन उन्होंने उत्तरा के पुत्र की रक्षा करना जरूरी लगा उनको इसलिए भगवान स्रीकृष्ण ने अपने सभी पुन्य का फल एकत्र करके उत्तरा के गर्व में पल रहे बच्चे को दे दिया जिसके फल सरूप वो बच्चा फिर से जिवित हो गया और यही बच्चा बड़ा होका राजा परिक्षित बना उत्तरा के बच्चे को दोबारा जिवित हो जाने के कारण इस ब्रत का नाम जिवित पुत्रिका ब्रत रखा गया गर्व में मिर्त्यू को प्राप्त कर फिर से जिवन मिलने के कारण इसका नाम जिवित पुत्रिका रखा गया तब से संतान की लंबी उम्र अच्छे स्वास की कामना के लिए जिवित पुत्र का ब्रत की जाती है एक और कथा है हम फिर बात करेंगे इस कथा के बारे में भी विस्तार से जानेंगे पुजा पार्ट कैसे करें इसके बारें भी हम जल्दी वीडियो लाएंगे फिलाल भी दा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तब महादेब धन्यवाद कि यहां बहुत प्रश्ट है करने भी बढ़ गया तकलिफें भी बढ़ गई बहुत दुख भी बढ़ रहा है कहीं हरिवार सही नहीं चल रहा है तो प्रयास करते रहा करो